नवरात्रि से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Shraddha MH One को सब्सक्राइब करें। जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और मैं हूं मौलिका शर्मा। या देवी सर्वभूतेषु मां महागौरी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माँ के आज आठवें स्वरूप की हम बात कर रहे हैं। जी हाँ, माँ महागौरी के विषय में आपको बताएंगे। माँ महागौरी का स्वरूप कैसा है, माँ का कौन सा प्रिय रंग है, माँ को भोग क्या लगाया जाए, और जैसा कि लगातार इन कार्यक्रमों के जरिए हम आपको बताते हैं कार्यक्रम के अंत में महा उपाय, और वो तमाम जानकारियाँ लेकर आज फिर से हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। एक बार फिर से शुभारंभ करेंगे अपने इस विशेष कार्यक्रम का, आशीर्वाद लेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका, जय माता दी।
जय माता दी।
गुरुदेव, माँ के आठवें स्वरूप के विषय में तो आपसे जानेंगे, लेकिन एक विशेष बात आपसे सबसे पहले जानेंगे कि इन नौ दिनों में किन विशेष बातों का ध्यान रखना वाकई बहुत जरूरी है, आप हमें बताएं।
देखिए, नौ दिन आपके पास तपस्या के हैं। नौ दिन आपने देवी को दे दिए। नौ दिन वो आराधना करनी है कि अपने काया को कल्प करनी है। व्यक्ति किसी चीज़ से नहीं डरता, अपनी काया में अगर कोई भी दोष हो जाए तो उससे बहुत डरता है। तो याद रखें, ये नौ दिन इसलिए पवित्र हैं और नौ दिन इसलिए मुख्य हैं क्योंकि इन दिनों में वातावरण मिक्सिंग होता है। चैत्र नवरात्रों में सर्दियों से गर्मियां प्रवेश करती हैं और अश्विन नवरात्रों में गर्मियों से सर्दियां प्रवेश करती हैं। इन दिनों में योगी लोगों ने, महापुरुषों ने या चिकित्सकों ने इसलिए इस बात पर जोर दिया है कि अन्न नहीं खाना चाहिए। ये दिन विशेष रूप से कहा गया है और इसलिए अन्न नहीं खाना चाहिए क्योंकि अन्न सड़ता है और जठराग्नि उतना काम कम करती है। ये ऋतुएं बदलती हैं, वातावरण बदलता है, मौसम बदलता है। और देवी की अनुष्ठान इसलिए करना चाहिए क्योंकि आपको शक्ति उपार्जन ज़्यादा करनी है, शक्ति की उपासना करनी चाहिए इन दिनों में। और इसीलिए शास्त्रों ने चार बार नवरात्रे बताए हैं। दो गुप्त नवरात्रे भी हैं, आषाढ़ और माघ के, मगर दो जो आश्विन और चैत्र के नवरात्रे हैं, इसमें देवी का उपासक ही सुरक्षित है और कोई उपासक सुरक्षित नहीं है। ये देवी महामाई की गुणगान करने से, उपासना करने से, मंत्रोच्चारण करने से, ज्योत निहारने से, ज्योत को देखने से, महामाई के दर्शन करने पे, नौ स्वरूपों का अलग अलग वर्णन सुनने से मात्र दर्शन करने से नहीं, सुनने से। श्रवण बहुत जरूरी है। तो अगर आप श्रवण भी करते हैं, सुनते भी हैं, आप हमारे साथ जुड़े भी रहते हैं, इनके सभी स्वरूपों का मूल रूप से समझने का प्रयास करते हैं कि माँ ने क्या संकेत दिए। प्रथम दिन से लेकर महागौरी तक माँ के अलग-अलग रूपों में माँ ने हर रूप में आकर एक एक संकेत इतना सुंदर दिया है कि वो हमारे जीवन काल के लिए बहुत पर्याप्त है।
बिल्कुल, बस उन संकेतों को जानने और पहचानने की आवश्यकता है। आज माँ महागौरी के स्वरूप के विषय में बताएं गुरुजी।
बड़ा सुंदर स्वरूप है इनका, क्योंकि आज का स्वरूप तो इतना सुंदर है माँ का कि इनके स्वरूप का अगर वर्णन किया जाए तो शास्त्रों ने सबसे सुंदर स्वरूप महागौरी का माना है। नाम भी महागौरी। आज ये बैल पर सवार हैं, जैसे पहले दिन आई थी ना बैल पर, वैसे ही इनका जो रूप है वो कुंद के पुष्प के समान गणना की गई है, आठ वर्ष की कन्या के समान इनका जो रूप है, गौर वर्ण है इनका। इनके हाथ देखें कितने सुंदर हैं। दाहिने हाथ में एक में त्रिशूल है और एक अभय मुद्रा में है, ऐसे बाएं हाथ में एक वर मुद्रा में है और एक में है डमरू। अब देखो कितनी मूल बात है। माँ ने पहले दिन करी तपस्या, क्या पाने के लिए? पहले दिन से सारी तपस्याओं में भगवान शिव को पाना है, और भगवान शिव को पाने के लिए हाथ में क्या आ गया? डमरू त्रिशूल। ये डमरू और त्रिशूल किस बात का संकेत है, किसका है भाई ये? ये त्रिशूल है हमारे चंद्रमौली आशुतोष भगवान शिव का। और डमरू किसके पास होता है? डमरू भी बाबा के पास होता है। तो महामाई के पास आज के दिन डमरू और त्रिशूल आ गया। तो ये दोनों संकेत है। और महामाई का वर्ण कैसा हो गया? गोरा, बिल्कुल गौर वर्ण, कुंद के पुष्प के समान की गणना की गई है। आठ वर्ष की कन्या की जैसे आप देख सकते हैं वो मुखारबिंद माँ के इस स्वरूप में देखने को मिला आपको। इनको देखने से मन बड़ा प्रसन्न होता है, शांति मिलती है और आपका घर बड़ा सुरक्षित होता है, वातावरण आपका बड़ा फलीभूत सराबोर वातावरण हो जाता है इनको देखने के बाद।
जी, माँ से जुड़ी कोई कथा भी है तो वो भी विस्तार पूर्वक बताएं गुरुजी।
बड़ी सुंदर कथा है इनकी।
जी।
भाई माँ ने कठोर किया तप, इससे पहले काल रात्रि भी बनी थी ना, तो कठोर तप किया, इनका शरीर पड़ गया काला, जल गया, कठोर तप किया था, भगवान शिव प्रसन्न नहीं हुए। अब बाबा कभी कभी नहीं होते, देर तक हुए। तो कठोर शरीर पड़ने से इनके शरीर में बिल्कुल ऐसा हो गया, सूख गया, काला जल जलने जैसा शरीर हो गया, जैसे आप कोयले को देखते हैं जल जाता है, ऐसा शरीर।
जब बाबा आए तो उन्होंने अपने कमंडल से प्रसन्न मुद्रा में आए, देखकर इनके तप से बड़े प्रसन्न हुए और प्रसन्न मुद्रा में आकर अपने कमंडल से गंगा जल की जो बूंदें छिड़क गई इन पे, उसके बाद माँ का शरीर गौर वर्ण और महागौरी के नाम से प्रसिद्ध हुआ। ये वो इनका रूप है, क्योंकि कमंडल से निकला जल वो गंगा जल नहीं है, वो चंद्रमौली आशुतोष भगवान शिव के अगर हाथ से लग जाए तो व्यक्ति का तो समझ लीजिए संसार में तो ये संभव नहीं है, देवताओं में संभव है, संसार में भी कृपा होती है उनकी, अदृश्य होती है, वो दिखते नहीं हैं। उस कथा में है कि उनका जो शरीर एकदम गौर वर्ण का हो गया और इतना सुंदर शरीर हो गया माँ का, और ये माँ का महागौरी के नाम से नव दुर्गाओं में आठवीं शक्ति के रूप में पूजा जाता है। इनकी उपासना करने से आपका लोक परलोक सुधर चुका होता है, आप मणिलोक के वासी के अधिकारी हो चुके होते हैं और उसके बाद आपका घर सुरक्षित होता है, आपका परिवार सुरक्षित होता है, आपका कोई अनिष्ट नहीं होता, आपका कोई बाल बांका भी नहीं कर सकता, क्योंकि आप अब बिल्कुल सुरक्षित जोन में आ चुके हैं। ये माँ की महिमा और इनकी कथाओं का फल है।
माँ महागौरी, जो माँ महागौरी की पूजा अर्चना करते हैं, किस प्रकार की रिद्धियाँ सिद्धियाँ और शक्तियाँ देने वाली हैं, ये भी आप हमें बताएं गुरुजी।
देखिए, ये आपको लौकिक अलौकिक सिद्धियां देती हैं। इनमें आप देखेंगे इसके अगले दिन महिमा, महिमा, गरिमा ये आपको मिलेंगी, मगर आज के दिन आपके पास लौकिक अलौकिक सिद्धियों के अधिकारी होंगे और इनकी उपासना से आपका आत्मा, आत्मकरण जो है, अंतःकरण जो है वो आपका शुद्ध हो जाएगा। आपके अंदर से राग द्वेष खत्म हो चुकेंगे, आपके अंदर से मधु कैटभ हट चुकेंगे, यहाँ तक कि आप किसी आसुरी शक्ति का प्रवेश नहीं कर पाएंगे। आप उन सब बंधनों से मुक्त हो जाएंगे। आपके घर में कोई वास्तु दोष है, आपके घर में कोई बंधन है, आपके घर में पितृ दोष है, आप किसी बात से पीड़ित हैं या आपको किसी साध्य असाध्य रोग पीड़ित कर रहा है, आज का दिन आपके पास बड़ा प्रमुख है, क्योंकि आज का दिन आप कंजकों को भी जिमाते हैं। यहाँ पर आज महामाई का स्वरूप बाल अवस्थाओं में वो जो छोटी छोटी कन्या हैं उनको देखने से आपको यही मानना चाहिए कि ये उनका ही अंश है, क्योंकि आत्मा उसी परमात्मा की है, ज्योति वो ज्योति ज्योति सब ज्योति एक, अनेक नहीं है, ज्योति एक। उसका रूप अलग अलग हो सकता है, अलग अलग शरीरों में और प्रवेश कर सकती है, मगर वो ज्योति वही महागौरी महामाई की है।
जी, आज के दिन किस मंत्र का उच्चारण किया जाए, विस्तार पूर्वक भी बताएं।
जो मंत्र आपको सरलता से आता है, सर्वमंगल मांगल्य मंत्र पढ़ लीजिए, आपको बहुत आसानी से आता है, ये सभी लोग जानते हैं। आपको लक्ष्मी चाहिए, लक्ष्मी गायत्री गाइए, ओम महालक्ष्मी च विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। महालक्ष्मी नमस्तभ्यम नमस्तभ्यम सुरेश्वरी हरिप्रियम नमस्तभ्यम नमस्तभ्यम दयानिधे। आपको शक्ति चाहिए, तो आपको ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच, चामुंडा का मंत्र कीजिए। आपको शत्रु बाधा से मुक्ति चाहिए, ओम ह्रीं बगलामुखी सर्व दुष्टानाम वाचा मुखम पदम स्तवा जीविका कलिका बुद्धि विनाशनाय ओम ह्रीं स्वाहा। आप शत्रु पक्ष से अब आप बिल्कुल सुरक्षित हैं। आप अपने घर में महामाई का किसी भी रूप से गुणगान करेंगे, कुछ नहीं आता तो आप जय माता की तो कर ही सकते हैं। आपको कोई मंत्र नहीं आता, वैसे ये छोट सरल सरल या देवी सर्वभूतेषु दयारूपेण संस्था, ये भी मंत्र बहुत सरल है। इस तरह से आप जो मंत्र आपको आता है उस मंत्र का आप उच्चारण करके आज कन्याओं का प्रसाद स्वरूप वितरण कर सकते हैं।
इस कार्यक्रम से जुड़ी और अधिक जानकारियां आपसे ज़रूर लेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से अंतराल का। इस खूबसूरत चर्चा के साथ हम पुनः हाजिर होते हैं।
Mom, noodles?
No junk food.
छी, करेला फिर से?
चश्मा नहीं लगेगा। और जानती हो, हरी सब्जियां खाने से स्किन अच्छी रहेगी और ब्रोकली से इम्यूनिटी। रोज रोज वेजिटेबल्स खाओगी तो हेल्दी रहोगी।
और मेरे बालों के लिए?
हेल्दी बाल बनेंगे हर रोज प्योर रूट्स शैम्पू लगाने से।
रोज?
हम्म।
अपने बालों को रोज दीजिए वीट और सोयाबीन के पोषण से भरा प्योर रूट्स प्रोटीन शैम्पू, जिससे बाल बने मजबूत, सुंदर और घने।
जय माता दी। इस ब्रेक के बाद एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के। और हमारे साथ हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। एक बार फिर से स्वागत करना चाहेंगे गुरुदेव का। बहुत बहुत स्वागत है गुरुजी आपका। जय माता दी।
जय माता।
गुरुदेव, आज आप हमें माँ महागौरी के विषय में बता रहे हैं, तो आप हमें सबसे पहले ये भी बताएं कि माँ को भोग क्या लगाया जाए।
देखिए, आज का दिन माँ के लिए बड़ा प्रमुख है। आज नारियल का भोग लगाना चाहिए, गुड़ का भोग लगाना चाहिए, माँ को बड़ा प्रिय है। आज तो नारियल वैसे भी आपने जो रखा है ना, जो लोग अष्टमी करते हैं तो आज से बड़ा कोई दिन नहीं है। आप कन्या पूजन कीजिए, उसमें नारियल का भोग अवश्य देना चाहिए। उन कन्याओं को भी अग्यारी में माँ का भोग देना चाहिए। आपने अग्यारी कराया, हवन कराया, जो भी कराया, आज के दिन का भोग माँ को अग्नि में भी देना चाहिए। सप्त जीवाधीमहि तन्नो अग्नि प्रचोदयात्। अग्नि को दीजिए। अग्नि वो जैसे ज्वाला जी है ना, ज्वाला जी अग्नि नहीं है, ज्वाला जी उनकी जीभ समझिए।
वो दहकती हुई जीभ है माँ की, आप तत्काल रखिए, माँ ग्रहण कर लेती है। तो ठीक इसी प्रकार आज के दिन आप अग्यारी में, अग्नि में, जो भी आपके पास हवन है उसमें थोड़ा सा गोला और उसके बाद प्रसाद स्वरूप वितरण देना चाहिए। साथ में गुड़ के बने पदार्थ आज माँ को बहुत प्रिय है। गुड़ में मिठास होती है, दोष नहीं होता। चीनी में एक बार दोष हो सकता है, गुड़ में नहीं होता। गुड़ पवित्र माना गया है।
जी, बहुत खूबसूरत बातें आप इस कार्यक्रम के जरिए हमारे तमाम दर्शकों को बता रहे हैं। गुरुदेव, एक विशेष बात आप हमें और बताएं, कुछ लोग खेतरी बीजते हैं, कहीं ना कहीं वो जो खेतरी है संकेत होती है, परिवार के हित के लिए होती है, कई बार वो जो है कष्टकारी हो जाती है, इसके विषय में भी आप ज़रूर बताएं।
जी। जो खेतरी होती है वो हमारी यश संपत्ति ऐश्वर्यता का संकेत है कि हमारे पास ऐश्वर्यता कितनी है, हमारे पास संकेत माँ हमारे धन धान कितना कर रही है।
जी।
एक बात इसमें हम कहना चाहेंगे, बिल्कुल इसमें ये मत सोच के चलिए कि मेरी खेतरी हुई नहीं है, मेरी खेतरी कम हुई है या मेरे को माँ ने कुछ आशीर्वाद नहीं दिया, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
आपको माँ ने जितना दिया है, जैसा दिया है, जिस हाल में रखा है, आप उस हाल में खुश रहने की कोशिश करें, भविष्य की चिंता ना करें, वर्तमान में जीने का प्रयास करें और जो गुजर गया भूत उसका पश्चाताप बिल्कुल ना करें। ये माँ की खेतरी का संकेत होता है। आप जब खेतरी बनाते हैं, खेतरी बनती है और खेतरी निकालते हैं, वो आपकी धन धान का है। एक दाना भी निकले वो ही पर्याप्त है। एक दाना भी अगर आपका निकल जाए तो वो भी पर्याप्त है। इसलिए हम कहना चाहेंगे कि बहुत सारे लोग इस भ्रम में पड़ जाते हैं कि इस बार हमारी खेतरी कम हुई, ज़्यादा हुई, ऐसा नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप बिल्कुल संकोच ना करें, भयभीत ना हो, किसी बात को लेकर चिंतित ना हो। एक अंश दाना भी अगर आपका निकल जाए वो ही आपके लिए पर्याप्त है।
जी, माँ का प्रिय रंग कौन सा है गुरु जी, ये भी बताएं।
आज के दिन बड़ा सुंदर रंग, गुलाबी रंग माँ को बड़ा प्रिय है। गुलाबी रंग की चुन्नी लें, गुलाबी रंग का पटका लें, गुलाबी रंग के वस्त्र पहनें। और माँ ने आज का दिन तो श्वेत रखा हुआ है अपना कुंद के पुष्प के समान। वो हल्का सा देखें तो वो ललामी लिए हुए है, हल्का सा पीला और गुलाबी मिक्स है उसमें, तो वो बड़ा सुंदर रंग है। तो गुलाबी रंग आज के दिन बड़ा प्रिय है। गुलाबी रंग का कोई पात्र ले लें, उसमें प्रसाद स्वरूप कन्याओं को वितरण करें। नौ कन्याएं आप जो जिमाते हैं उनमें आप कन्याओं का भोग दें। एक लांगुर को अवश्य आज के दिन जमाना चाहिए, ताकि जो है आज का रंग आपके लिए आपके जीवन में खुशियाँ लेकर आ जाए। और प्रेम का संकेत भी है, पति पत्नी मिलकर ऐसे इस पर्व को मनाएं।
भेंट स्वरूप कन्याओं को आज के दिन क्या दिया जाए?
यथाशक्ति दें आप। सबसे पहली चीज़ तो यथाशक्ति दें। हमने इसलिए कहा कि आप अगर ये संकोच में पड़ जाएं कि हमने आपको कोई महंगी चीज़ बता दी तो आप सोचें तो हम खरीद नहीं पाएंगे, और ख़रीद नहीं पाएंगे तो माँ हमसे नाराज़ हो जाएगी।
बिल्कुल।
ऐसा कुछ नहीं है। हम एक बात आपको उदाहरणता बता सकते हैं कि बच्चा अगर मिट्टी में खेल रहा है, माँ ने बहुत सुंदर साड़ी पहनी हुई और बच्चा गिर जाए, चोट लग जाए, खराब हो जाए उसके कपड़े, तो माँ ये नहीं सोचेगी कि मैं अपनी नई साड़ी बदल के आती हूँ, वो उसी साड़ी में उठा लेगी।
बिल्कुल।
तो ये संकेत है, जब संसारिक माँ इतना कर सकती है तो ये जगत जननी तो बहुत कुछ कर सकती है हमारे लिए।
हम्म।
तो उसको जो भोग दें आप अपने मन से भोग दें और पात्र दें। आज के दिन भेंट देनी है तो भेंट क्या देनी है, जो आप ला सकते हैं, पात्र ला सकते हैं, कन्याओं के श्रृंगार का सामान ला सकते हैं, कन्याओं के लिए वस्त्र दे सकते हैं। अगर आप पे धन संपत्ति है तो आप वस्त्र दें, गुलाबी वस्त्र नौ कन्याओं को बांट दें, नारियल दें, चुन्नी दें, कुछ उनको पहनने का दें जिसके वो प्रसन्न हो जाएं, खेल खिलौने दें जिससे वो प्रसन्न हो। और खाने के लिए तो आज के दिन नारियल की बनी बर्फी दें उनको, गुड़ के बने पदार्थ दें, चौलाई के लड्डू दें, और साथ बिठाल के, स्वयं बिठाल के कन्या पूजन करें। कन्याओं को बुलाएं, बुलाने के बाद पंक्तिवर बिठाएं, एक लांगुर बिठाएं और लांगुर बिठाकर उनको पंक्तिवर दें। और ध्यान रखें, इसमें अब एक दो चीज़ और बता देते हैं हम, क्योंकि कन्या पूजन के विषय में बात आ गई।
हम्म। जी जी।
तो कन्याओं को जब आप मौली बांधें तो उनके सीधे हाथ में बांधें, विवाह उपरांत उल्टे हाथ में बांधते हैं। कभी-कभी हम महिलाओं को देखते हैं वो ऐसी त्रुटि कर देते हैं, तो ध्यान रखें इस बात का।
जी।
उनके चरणों को धोएं और उसके बाद चरण उनके स्पर्श करके जब विदाई करें, भोग कर लें, तो उसके बाद उनको अगले वर्ष आने का निमंत्रण दें।
भी दे जी।
सुख शांति आपकी उन्नति वहीं देते आएँ, आशीर्वाद लें उनसे। और वो छोटी छोटी कन्याएं एक वर्ष से दस वर्ष तक की कन्या होनी चाहिए, ध्यान रखें इस बात का। एक वर्ष से दस वर्ष तक की कन्या कही गई हैं, इनके नाम बताए गए हैं, शताक्षी, शाकुंभरी, ये भामरी, ये सब नाम हैं इनके अलग अलग कन्याओं के। उनको बुलाएं अपने घर में और उनको पंक्तिवर जैसा हमने बताया बिठा के भोजन कराएं।
बिठाएं। जी जी। गुरुजी, आज के दिन से जुड़ा महा उपाय क्या है ये भी आप बता दें।
आज के दिन का सबसे बड़ा उपाय है कि एक नारियल लें आप, और नारियल को आप चुनरी में बांध दें। जो आपके पास आसपास मंदिर है उस मंदिर में ले जाएं, गुड़ के बने पदार्थ ले जाएं, साथ में रंग बिरंगे पुष्पों की माला अगर आपको मिले तो, और माता के मंदिर में भेंट दें। साथ में हलवा पूड़ी का जो भोग है, चने का भोग है, वो ले जाकर दें और एक पताका फहरा दें। आपका विजय का पताका फहराना चाहिए। माँ के नाम का, जय माता की का झंडा पताका आपका आज के दिन जरूर फहरना चाहिए, जिससे आपकी उन्नति का संकेत माँ तक पहुँचे। पवन भी उन्हीं का समझ लीजिए संकेत है, पवन उनके इशारे के बिना नहीं चल सकती।
जो अग्नि है वो साक्षी है। इन नौ दिन आपने व्रत किए, नौ दिन आपने नियम करा। जैसे सहस्त्र तक पहुंचे थे हम सातवीं नवरात्रि को, यम नियम प्रत्याहार ध्यान धारणा समाधि तक पहुंचे थे ना जैसे हम, तो ऐसे ही आज आपका साक्षी कौन? वो अग्नि साक्षी, वो अखंड ज्योत साक्षी है कि आपने पूर्ण रूप से माँ का विधि विधानवत व्रत उपवास किया और आप अपने संपूर्ण अनुष्ठान में आज महामाई के चरणों में पहुंचे। ये विधान है इसका।
जी, आज की इन तमाम जानकारियों के लिए गुरुजी बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।
जय माता दी।
आज के हमारे इस खास कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त। कल हम फिर हाजिर होंगे माँ के नौवें स्वरूप के साथ, यानी कि माँ सिद्धिदात्री के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।